दोस्तों, आजकल बाइक तो लगभग सभी के पास में है, पर अच्छे अच्छे बाइक गैजट्स बहुत ही कम लोगों के पास में है इसलिए दोस्तों, आजके इस बीडियो में हम आपके लिए ऐसे ऐसे गैजट्स लेकर आए हैं, जो आपके बाइक को पूरा मोडिफाई कर देंगे तो चलिए, बिना किसी देरी के आजके गैजट्स के लिस्ट को शुरू करते हैं दोस्तों, बाइक चलाते समय कभी न कभी टायर्स तो पंचर होई जाते हैं तब हमारा दिमाग हो जाता है बहुत ज़्यादा खराब कि ओ तेरी यार कहां फस गए और लगातार बाइक उस करने से टायर्स गंदे भी हो जाते हैं इन दोनों प्रॉब्लम्स में टायर को घुमाना बहुत ज़रूरी होता है भाई तभी ना देख पाओगे कि पंचर कहां हुआ है और सफाई भी अच्छे से कर पाओगे पर यार टायर को बिना पेट्रोल के घुमाने के लिए उठाना पड़ेगा तो यार अकेले भाई ये हमसे तो नहीं हो बाएगा बड़ी प्रॉब्लम है ना और जरुत के समय पर कोई जल्दी मिलता ही नहीं है पर आप इस वील रोलर का यूज कर सकते हो बस इसे अपने बाईक के टायर के नीचे रख दीजे और यूज करना शुरू कर दीजे इसमें एंटी ग्रिट बॉटम दिया गया है जिससे ये हिलता नहीं है और आप भारी से भारी बाईक को भी इस पे रख सकते है दोस्तों लिस्ट का अगला गैजट MI की तरब से है ये है Aerox Lock दोस्तों ये बाईक के डबल प्रोडेक्शन के लिए बनाये गया है क्योंकि अक्सर क्या होता है न दोस्तों जो लॉक हमारे बाईक में दिया गया होता है वो उतना सेफ नहीं होता है यार कोई भी चोर आता है, हैंडल घुमाता है और बाईक लेके फुर, ये क्या बाद होई यार इसलिए मैं रिकमेंड करूँगा कि आप इस लॉक का योज कीजिए ये फिंगर फिंट से खुलता और बंद होता है आप इसे बाईक के अलाबा स्कूटी और बाईसिकल पर भी लगा सकते हैं लॉक की क्वालिटी के चिंता मत करिए भाई एमाई की तरब से दिया गया है तो क्वालिटी पे तो आप ट्रस्ट करी सकते हैं और आप तो जान दे हैं हमाई कितना पॉपुलर ब्रैंड है दोस्तों अगर आप बारिश के मौसम में बाईक चलाते हो और आपको एक प्रॉब्लम तो जरूर आती होगे जब भी मिट्टी वाले इलाके में बाईक को पार करते होगे न तो आपका केक स्टैंड बार-बार मिट्टी के अंदर चला जाता होगा और बाईक पलट जाती होगी इसी प्रॉब्लम को देखते हुए ये केक स्टैंड प्लेट बनाए गए है जहां भी आपको बाईक पार करनी है वहाँ इस पिलेट को रखे केक स्टैंड को इस पे रख दीजी ये बाईक के वेट को डिस्ट्रिब्यूट कर देता है जिससे क्या होथा है ना कि स्टैंड जो है वो मिटी के अंदर नहीं जाता है स्टैंड इस प्लेट से फिजल न जाए इसके लिए इसके border पर corners भी बनाए गए है तो फिसलने का tension नहीं है ये polystyrene material से बना हुआ है तो इसके टूटने का भी टर भूल जाव यार नहीं टूटने वाला ये Number 4 Portable Inflator सोचे दोस्तो हम मजे से बाइक चलाते हुए जा रहे हैं और अचारक से हमें पता चलता है कि ओ तेरी यार बाइक में तो हवा ही नहीं है अब क्या करें फिर उस समय हो जाता है हमारा दिमाग खराब हम सोचते हैं यार कहां फस गए यार आज किस का मूँ देख कर निकला था ये वो ये वो तो यार इसी प्रॉब्लम को दूर करने के लिए ये पोर्टेबर इंफलेटर बनाया गया ये ट्रडिशनल इंफलेटर की तरह है भारी और बड़ा नहीं है बलकि इतना चोटा है कि ये आपके बैग या फिर पॉकेट में इसली फिट हो जाएगा जिससे आप इसे कहीं पर भी ले जा सकते हो इसकी बैटरी 7800 mAh की है और एक बार चार्ज होने पर महीनों चलती रहती है इसमें एक फ्लैश लाइट भी दिया हुआ है जो रात में भाई बड़े काम का है और इसके कुछ वर्जन्स में आपको पावर बैंक भी प्रोवाइट किया गया है जिससे आप अपने फोन को भी चार्ज कर पाओगे इसे यूज करना बहुत ही आसान है बहुत सिंपल है बस वीकर के टायर्स में से वाल्व को खोलो और इस इंपलेटर के पाइप को उसमें अटैच कर दो और बस बटन आउन करो भर गई हवा इसमें डिफरेंट डिफरेंट मोड्स भी दिये गए हैं जिससे आप कार, बाइसिकल, फुटबॉल सभी में हवा भर सकते हो मस्ते हैं ना दोस्तों, ये लाइट स्पेशली बाइक को कूल बनाने के लिए बनाए गए हैं अगर आप एक ही कलर के लाइट को बार बार यूज करके बोर हो गए हो ना तो आप कलर को चेंज भी कर सकते हो सिंपल है यार इसमें मल्टी कोड भी दिया गया है जिसमें लाइट म्यूजिक के बीट पर गलो करती है आप इसे अपने फोन से या फिर इसमें दिये हुए रिमोट कंट्रोल से आप इसे कंट्रोल कर सकते हो इसमें IP7 वाटर प्रोटेक्शन भी अवेलिबल है तो बढ़िया भाई मज़े सी चलाओ बाइक को बारिश में टेंशन ने लेने का लेकिन हाँ रैन कोड जरूर पहले ना यार क्योंकि लाइट तो वाटर प्रोफ है लेकिन हम थोड़ी ना है नहीं है नमबू सिक्स डॉकिंग स्टेशन दोस्तों मैंने लिस्ट में पहले ही ना साउंड सिस्टम तो आपको बता दिया है लेकिन अगर आप अकेले अकेले गाना सुनना चाहते हो तो इस डॉकिंग स्टेशन का यूज़ कर सकते हो ये इसली आपके हेलमेट पर फिट हो जाएगा और आसानी से निकल भी जाएगा इसमें HD स्पीकर्स दिये हुए हैं जो एकदम क्लियर और क्रिस्प आडियो प्रोवाइट करते हैं ब्लूटूथ की रेंज 8 किलोमेटर है और इंटर कॉम कनेक्शन भी दिया गया है ताकि आप दूसरे लोगों से ब्लूटूथ से बात कर पाएं आप इसमें मल्टी डास्किंग करने के साथ साथ GPS वगेरा भी यूज़ कर सकते हो मस्त है ना दूस्तों जब भी हम लंबी राइड करते हैं तो हमारे हाथ दर्द करने लगते हैं इसलिए होता है क्योंकि हाथों को रेस्ट करने के लिए ना कोई सपोर्ट ही नहीं होता है आप इस थ्रोटल होल्डर का यूज़ कर सकते हैं ये आपके हाथों को राइडिंग के दौरान आराम देता है इसमें आपको ergonomic design प्रोवाइड किया गया है जिससे ये किसी भी bike पर fit हो जाएगा आप इसे 360 degree पर rotate भी कर सकते हैं साथ ही साथ ये high quality ABS और rubber का बना हुआ है तो बार-बार यूज़ करने पर भी तूटने का डरी नहीं है दोस्तों अगर आप अपनी bike experience को futuristic बनाना चाहते हैं तो ये gadget आपको पक्का पसंद आने वाला ये actually एक head display है जो आपके helmet पर fit हो जाता है आप इसमें गारे सुन सकते हैं किसी को call लगा सकते हैं और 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 अगर आप maps या navigation की दिवाने हैं तो भाई आप तो इसके भी दिवाने हो जाओगे इसमें camera भी available है जो HD photos और videos capture करता है इसे control करने के लिए अलग से button system दिया गया है जिसे आप अपने bike के handle पर fit कर सकते हैं ये अपने brightness को महौल के according change भी कर सकता है ताकि आप इसे day night में easily use कर सकता हो दोस्तो बाइक चलाते समय ना मस्त मस्त गाने सुनने में बड़ा मजाता है इसलिए मैंने सोजा कि लिस्ट में एक sound system भी लाना तो बनता है ये एक तरह के speakers हैं जिन्हें आप अपने bike के दोनों handles में fit कर सकते हो इन speakers को आप different different तरीके से use कर सकते हो आप चाहे तो audio jack लगा के गाने सुन सकते हो या फिर wireless भी इन्हें use कर सकते हो ये stereo sounds और 100 watt के amplifier के साथ में आते हैं जिससे की आवास तो भाई एकदम must clear आती है और साथ ही साथ ये दूर तक भी जाती है clamp आपको adjustable दिये गए हैं ताकि ये किसी भी bike पर fit हो जाए आप बारिश में bike चलाते समय भी गाने सुन पाएंगे और इसके लिए इसे IP56 waterproof system बनाया गया है तो बढ़िया है यार बढ़िया बारिश भी है गाने भी है निकल जाओ long ride पे और क्या नमबर 10 smart grip cover दोस्तों हम सब तो ये जानते हैं कि ठंड के मौसा में bike चलाते समय बाप रेबाप कितनी ठंड लगती है यार हाथ एकदम जम से जाते हैं ब्रेक नहीं लगाया जाता है क्लश नहीं दबाया जाता है ना और एक दो मिनट के लिए bike चलाओ तो ऐसा लगता है बस अब नहीं हो पाएगा लेकिन इस problem को दूर करने के लिए market में ना कुछ धंका मिलता ही नहीं है लेकिन आप इस heated grip cover का यूज कर सकते हैं ये gadget आपके bike में grip पर अच्छे से easily fit हो जाता है और आपको continuously heat provide करता है आप इसके temperature को अपने neat के according adjust भी कर सकते हैं इसे bike पर fit करना बहुत ही आसान है पहले इस cover को grip पर लगाईए फिर इसके harness को bike के battery पर fit कीजिए और use करना start कर दीजिए ये on होने पर 10 second के अंदर ही गरम हो जाता है इतना ही नहीं ये waterproof भी है तो बारिश में भी ठंड लगे number 11, bike detailer दोस्तों क्या आपकी bike पुरानी हो गई है और आप उस bike को एकदम नया करना चाहते हैं तो tension किस बात की है यार मैं आपको recommend करूँगा आप इस bike detailer का use कीजिए ये एक spray है जो गंदगी को तो साफ करता ही करता है साथ में आपके bike पर high gloss coating भी चुड़ा देता है जिससे आपकी bike न एकदम factory जैसी must new देने लगती है चम-चमाती होई आप खुद बोलोगे अरे वाई यार ये तो factory research जैसा काम हो गया है जी हाँ, अगर आप इसको एक बार भी use करते हैं तो ये हरदम आपके bike को कीचड और dust से बचाता रहेगा मतलब अगर आपकी bike गंदी भी होती है न तो tension ने लेने का बस एक बार कपड़ा मारने का और आपकी bike साफ आप इसे metal पे, plastic पे और यहाँ तक की rubber पे भी use कर सकते हो ये आपकी bike पर एक waterproof layer भी बना देता है जिससे कि उसे जंग न लगे तो दोस्तों मस्त है न ये gadget